हेलो फ्रेंच, मेरे योग्ट्यो चैनल इंप्रोफ्यूर नॉलज में आप सरी का श्वागत है फ्रेंच, आज मैं मकर शकरांती एक्षपेशन खिचरी की रेषपी लेकर आई हूँ मकर शकरांती के दी कई जगञे घढ में खिचरी बनाना जरूरी होता है और हमारे खड़ में इसी तरीके से खिजरी बनाए जाती है जो मैं आप लोग के साथ सेयर कर रही हूँ इस रेश्पी को बनाना बहुत आसान है इसे आप कभी भी बनाएए मुझ में श्वात भूरता नहीं है तो इस रेश्पी को आप ही जुरू ट्राइ किजिए और मेरी चैनल को लाइक किजिए शब्सक्राइब किजिए शेयर किजिए हाँ कॉमेंट बक्स में अपना कॉमेंट चलू लिखिए जिससे हमें पता चल सके कि आप लोग को मेरी रेश्पी कैसी लगी है तो फ्रेश चबिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं गैस पे हमने एक प्रेसर कुकर रख लिया है कुकर को हम सबसे पहले गडम होने देंगे प्रेसर कुकर गडम हो चुका है अब हम उसमें डालेंगे दो चमच देसी घी तो यह छोटा चमच है हम दो चमज डाल रहे हैं, अगर चमज बड़ी हो तो एक चमज डालें, घी को हम मेठ होने देंगे, अब हम इसमें डालेंगे तूवर का डाल, तो हम जो खिशडी बता रहे हैं, उसमें तूवर का डाल सेखना बहुत जरूरी है, यह तूवर का डाल हम धूएंगे नहीं, इस तक हम तेल में रोष्ट करेंगे रोष्ट किया हुआ दाल खिच्री में बढ़िया श्वाद देता है तो यह बात आप ध्यान से समझेगा दाल को हमने अच्छे से सेंका है घी में आप देख सकते हैं आपको जब देख सेंगे तो दिख जाएगा तो खिच्री के लिए यह मेरा पहला टिप्स है कि दाल को आप घी में रोष्ट कर लीजी इसके खिच्री का टेष्ट कई घुना बढ़ जाता है अब हम इसमें डालेंगे आधा चमच हल्दी पॉडर्ण और यहां पे हम डालेंगे एक चमच नमच दोनों को हम दाल के साथ मिक अब हम प्रेसर कुकर का कभर लगा के डाल को गला लेंगे जब तक अपनी डाल गल रही है तब तक हम दुसरे बढ़नर पे दुसरी कडाही में तबियां उप्टाई कर लेंगे हमने कडाही गैज के गड़न कर लिया है अब हम उसमें एक बड़ा تمध राई का तेल डालेंगे तो शक्रांती की खिटरी के लिए राई के तेल में सब्धी प्राय कैजिये बहुत ही तेशकी लगता है तेल को हम गरम कर लेंगे क्योंकि सर्षो का तेल है तो अच्छे से गरम होना भी जडूरी है तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें फोरन डालेंगे तो यहां पर हमने दो इलाइची एक दाल सेमी इस्टीक खेसाथ लॉंग एक छोटी वाली इलाइची एक चम्मच जीरा और तेज पत्ती लिये हैं अब हम इन सारे खोरन को इस तेल में छोड़ देंगे तेल को खोरन में ही चटक चुका है अब हम उसमें डालेंगे एक बड़ा साइज प्याज इसे हमने इस्टाइस में काट लिया है खोरन में हम प्याज को मध्यम फ्लेन पे भूनेंगे प्याज के साथ में हम एक समय से इसमें अधरख डालेंगे तो यहां पे हमने अधरख को दरदरा खूट लिया है इसे में अधरख का भी स्वाज बहुत बढ़ियां आता है और इसे आप पेश्ट करके मत दरदरा ही रादियेगा तो और स्वादिस लगेगा एक एक निवाले में अधरख का श्वाज आता है इसे हम आधा मिनत तक प्याज के साथ भूनेंगे आप देख सकते हैं प्याज हलका सगल चुका है अब हम दालेंगे इसमें खेली फ्लावर यानि की गोवी गोवी को हमें ऐसे पीसेस में तोड रखा है न जादा बड़ा न जादा छोटा एक बड़ा आलू को हमें छील के ऐसे की उसमें काट रखा है तो हम प्याज के साथ आलू और गोवी को एक मिना तक भून लेंगे आलू गोवी हल्का भून चुका है अब हम डालेंगे इसमें मटर ये फेस मटर है गाजर जिसे हमें किल्प्स में काट रठा है एक बड़ा गाजर को कुछ हमने यहां पर बेंच लिया है इन सभी सब्जियों को हम इसी प्रादी में डाल देंगे यहां पर आप अपने मन पसंता और ही सब्जी डाल सकते हैं जोड़ी आवलेवल हैं सब्जियों को हमें कचापल दूर होने तब दूना है हमने आलो, गोव्टी, मैटर, बेन, गाजर, क्यार, अधरक, सखी को किनी लिया हैं आप देख सकते हैं यह गला नहीं है पर इसकी कच्छापन जो है वो निकल चुकी है यानि कि जो कच्छी की स्वार है वो सब्जियों से निकल चुकी है अब हम इस इस पेज पे डालेंगे एक बड़ा टमाटर में से हमें क्यूट में ही काटा है और थोड़ा सा हम यहां पे पत्ता गोव्टी डाल गए हैं आप चाहें तो डालें नहीं है तो एक शीज कर दीजिए यह सब्जी हम लार्ट में डालते हैं क्योंकि यह बहुत जल्दी कर जाता है अब इस सब्जियों को हम आधी लिगन तर अपनी सब्जी के सांथ पकाएंगे जैसे कि हमने बताया सब्जीयों को बलने नहीं देना है इसकी पच्छा पंदूर करनी है सब्जीयों को हमने जुना है आधी लिगन पर अब हम इतने कुछ मसाला एर करेंगे तो यहाँ पे हम एक चमर लाल मिच डालेंगे लाल मिच आप अपने फिखा के अनुसार डालिए बच्छों के लिए बना रही है इसको मात्रा सम रखिए अगर बड़े खाने वाले है इसको मसाले जार खुष्टी में इसको आजादा ही चलता है अब हम यहाँ पे डालेंगे आधी चमर चलतीं डाले भी डालर रखा है और सब्ही से हम एक चमज नमग цаलेंगे तो ंंदे आ अल्वार ekंडिक के सब्डि के साथ ही नमग बटन के सको मसाला को भी घृक शब्ड़ी में आप पी आप यह वाल कर.. सब्जी हम भून रहे थे तब तक अपनी दाल भी गल चुकी है अब हम ख्लेम को आफ कर लेंगे और दाल का प्रेसर निकलने देंगे अब देख रहते हैं अपनी सब्जी की कच्चापन दूर हो गई है हम बाड़ बाड़ बोल रहे हैं कि सब्जी को बल्ले नहीं देना है इसकी केवल कच्चापन दूर करनी है अब हम यहां पे चावल डालेंगे तो चावल को हमने चून के धो लिया है उसका पानी निकाल लिय चावल की इतना ही होना चाहिए, जितना हम दाल लेंगे उसके डबल चावल लेंगे, तो खिजरी का श्वार बढ़ियां आता है, अब इस चावल को हम सब्जी के साथ भूनेंगे, तो यहां पे आप कोई भी चावल ले सकते हैं, चावल दो तरह की आती है, एक कच्सी और एक पक्त की, तो यहां पे हमने कच्सा चावल यूच किया है, अब हम चावल को सब्जी के साथ पैसे चलाते हुए भूनेंगे, ज्यादा देर नहीं भूनना है, एक मिनट तक हम मसाले के साथ सब्जी को भूनेंगे, सब्जी के सांथ हमने चावल को भून लिया है, अब हम कैस के फेम को मॉप कर लेंगे, अब हम कुकर को खोलेंगे, तो आप देख सकते हैं, अपनी प्रेशर कुकर से प्रेशर निकल चुकी है, धकन आराम से हम पोल चकते हैं, दाल अपनी गल चुकी है, तो इसे हमें मैच ना नहीं है, दाल के भी ऐसे ऐसे दाने दिखने चाहिए, तो यहां पे हम इसमें पानी अइड करेंगे, तो हम दो ग्लास इसमें पानी अइड करेंगे, हमने दो ग्लास पानी दाल दिया, अब हम हलके हाथों से दाल को ऐसे चला लेंगे, अब हमने जो राइस सब्जी के साथ स्टाइ किया है, उसे इसमें अड कर देना है, तो हम इसमें धीरे धीरे ऐसे राइस को छोड़ देंगे, एक खिजडी का टेष्ट तो आप बनाएंगे, तो ये शक्रांति आप भूल नहीं पाएंगे, इतनी टेष्टी ये खिजडी होती है, आप गेश्ट को खिलाइए, बज्जों को खिलाइए, फ्रेंज को खिलाइए, बोलो भी याद करेंगे, कि हमने क्या खिजडी खाया था, चावल को हम अच्छे से डाल के साथ ऐसे मीक्स कर लेंगे, तो सबको पता है, खिजडी में पानी जादा ही पड़ता है, अगर जरूरत होगा, तो हम पकने के बार भी राल देंगे, ये तो खिजडी देखने में भी इतनी सुन्दर लग रही है, तो चलिए हम अब कभर करक इसे एक सीटी आने तक पका लेते हैं, अब हम गैस को आन कर लेंगी, अब देख सकते हैं, अपनी खिजडी में एक वीजिल आ चुकी है, बस हमें खिजडी को इतना ही पकाना है, और ख्लेम को हमें आउफ कर देना है, जब तक इसका अपने अप्रेसर नहीं निकलता हमें अपने खिजडी के प्रेसर कुकर की प्रेसर निकल चुकी है, अब हम कभर को खोड़ेंगे, अरे वा, आप देख सकते हैं, कितने बढ़ियां लोकी आ रहे हैं खिजडी की, तो हम खिजडी को अब समझ से मीक्स करेंगे, खिजडी काफी गार ही है अपनी, तो हम इसमें पा पानी आड़ कीज़िए, पानी के साथ हम अच्छे से खिखी को मिक्स करेंगे, आप देख सकते हैं, हमने डेर गलाश उपर से पानी आड़ कर दिया है, ऐसे ही खिजडी की थिकनेस होनी चाहिए, अब चलिए हम तड़की की तयारी कर लेते हैं, गैस पे हमें एक तड़का पैन ले लेना है, अब हम इसमें डालेंगे देसी घी, खिजडी में देसी घी का तड़का बहुत जरूरी होता है, तभी खिजडी की श्वाद बढ़ती है, तो इसमें एक बड़ा चम्मत हमें घी डालना है, घी गरम होने के बाद हम उसमें आथा चम्मत जीजा डाल और इसमें हम डालेंगे दो पींच हींग, हींग से अच्छे से खिजडी जाजेट कुता है, तरका को हम अच्छे से चटकने देंगे, जलाएंगे नहीं, किवल इसे ब्राउन होने देना है, आप देख सकते हैं अपनी तरका कितना बढ़िया तयार हुआ है, तो चलिए हम खिजडी में डाल लेते हैं, तो ऐसे हम अपनी खिजडी तयार हो गई, अब लाश्ट पर हम इसे थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे, वह आपके च्वाइस के ऊपर है, पसंद है तो डालेए, नहीं तो ये फ्रोपर खिजडी अपनी तयार हो चुकी है, तो हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल रहे हैं, पत्ता को हम अच्छे से मीक्स करेंगे, हमारे हर्मिन सभी को धनिया पत्ता डाला हुआ खिजडी पसंद है, तो हमने डाला, आप अपने अनुशार डालीए, कितनी बढ़िया कलर आई है, तो चलिए हम इसकी प्लेटिंग करते हैं, तो फ्र रेश्पी को आभी जरू ट्राइ कीजी, अगर आज की मेरी रेश्पी अच्छी लगे तो मेरे सेनल को लाइक कीजी, शब्सक्राइब कीजी, शेयर कीजी, और कमिंग करना मत भूली, धन्यवाल,